नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel S four G Study4Goals में मैं सुभाष वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले तो आप सभी मित्रों को Study4Goals के परिवार के सभी सदस्यों को इंटरनेशनल यूथ डे के अवसर पे बहुत बहुत आप सभी को बधाई हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे झारखंड सामान्य ज्ञान यानी कि जनरल नॉलेज ऑफ झारखंड से Study4Goals पे आ रहे प्रैक्टिस सेट सीरीज का यह तीसवां संस्करण होगा। तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रैक्टिस सेट 30 झारखंड जीके का बाय Subhash Verma Sir. तो दोस्तों, देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न, जो कि JPSC एंड JSSC के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट MCQ होने वाले हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि इनमें से किस शासक ने नियमित कर नहीं देने के कारण से नागवंशी शासक दुर्जन साल को बंदी बनाने का आदेश दिया था। ऑप्शन है दोस्तों, अकबर ने, औरंगजेब ने, हुमायूं ने या जहांगीर ने। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, जहांगीर ने। नेक्स्ट हमारा आज का दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि डाकुलता गुफा झारखंड के किस जिले में स्थित है। ऑप्शन है खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, गढ़वा या दुमका। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि डाकुलता गुफा जो है यह दोस्तों सारंडा के जंगल में स्थित है और सारंडा का जंगल जो है पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है। तो दोस्तों, डाकुलता गुफा झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले में स्थित है, इसको आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे तीसरे प्रश्न की ओर। आज का हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य के किस जिले में केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान स्थित है। दोस्तों, इसके ऑप्शन है हजारीबाग, पलामू, धनबाद या रांची। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है option number C, Dhanbad. Next चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे चौथे प्रश्न की ओर। आज का हमारा चौथा प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में अरुणा मिश्रा का संबंध किस खेल से है। तो दोस्तों, ऑप्शंस में है क्रिकेट, हॉकी, बॉक्सिंग या टेनिस। तो दोस्तों, अरुणा मिश्रा का संबंध बॉक्सिंग से है, यह बॉक्सिंग के प्लेयर है। नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे पांचवें प्रश्न की ओर। दोस्तों, आज का हमारा पांचवा प्रश्न है कि एम के मंगलम, एम के मंगलम स्टेडियम जो है किस जिले में अवस्थित है, झारखंड के किस जिले में अवस्थित है। दोस्तों, आपके पास चार ऑप्शन है, रांची, जमशेदपुर, बोकारो और गुमला। तो दोस्तों, इसका सही option option number C Bokaro. M K Mangalam stadium जो है बोकारो में स्थित है। नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे छठे प्रश्न की ओर। दोस्तों, आज का हमारा छठा प्रश्न है कि छोटा नागपुर भूमध्य अधिनियम कब बना था। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, अठारह सौ उनहत्तर में छोटा नाग-, नागपुर जो भूमध्य अधिनियम था बना था। नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे सातवें प्रश्न की ओर। दोस्तों, आज का हमारा सातवां प्रश्न है कि किस संविधान संशोधन के तहत संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा तिरपन को छोड़कर सभी धाराओं को नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। इसके ऑप्शन है दोस्तों, एक, इकसठवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर सी है चौवालीसवें संविधान संशोधन और ऑप्शन नंबर डी है छियासठवें संविधान संशोधन। तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन, सही उत्तर होगा छियासठवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है शामिल किया गया था। नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे आठवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा आठवां प्रश्न है दोस्तों कि संथाल परगना क्षेत्र को अति प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? ऑप्शन है किची काइला, नरीखंड, दामिनेको या करतासीन। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी नरीखंड। संथाल परगना को अति प्राचीन काल में नरीखंड के नाम से जाना जाता था। चलिए अब बढ़ते हैं आज के हमारे नौवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा नौवां प्रश्न है कि पद्मा को रामगढ़ राज्य का राजधानी बनाने का श्रेय जो है किस राजा को दिया जाता है? ऑप्शन है दोस्तों बागदेव सिंह को, दलेल सिंह को, तेज सिंह को या ब्राह्मण देव नारायण सिंह को। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी ब्राह्मण देव नारायण सिंह को जो है पद्मा को जो है रामगढ़ राज्य की राजधानी बनाने का श्रेय दिया जाता है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे दसवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा दसवां प्रश्न है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जो है झारखंड की कुल साक्षरता दर कितना प्रतिशत था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा, सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी छियासठ दशमलव चार प्रतिशत दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार झारखंड की कुल साक्षरता यानी कि लिटरेसी रेट थी। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे ग्यारहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा ग्यारहवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य को तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र में किस नाम से जाना जाता था? आपके ऑप्शन है दोस्तों मुरंड, पुंडरीक देश, झारखंड और खोखरा। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी झारखंड के नाम से जाना जाता था। अब दोस्तों झारखंड के अलग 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 युग में अलग अलग समय में क्या नाम से जाना जाता था, किस नाम से जाना जाता था, किस बुक में क्या कहा जाता था, तो दोस्तों उस पर एक सेपरेट वीडियो जो है समीर सर के द्वारा हमारे चैनल Study4Goals पे अपलोडेड है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। उसका जो लिंक है आपको हमारे कमेंट सेक्शन में, इस वीडियो के कमेंट में या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पिन कर दी जाएगी। अब चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे बारहवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा बारहवां प्रश्न है कि औद्योगिक नीति के अनुसार निम्नलिखित में से किन संगठनों का संगठनों पर जो है दुष्प्रभाव हुआ था? तो दोस्तों इसके ऑप्शंस है, ऑप्शन नंबर ए है राज्य खादी बोर्ड, ऑप्शन नंबर बी है रांची औद्योगिक क्षेत्र का विकास प्राधिकरण, ऑप्शन नंबर सी है झारक्राफ्ट और ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में थे सभी। दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा उपरोक्त में से सभी। दोस्तों इन सभी पे जो है इसका दुष्प्रभाव पड़ा था, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट चलिए चलते हैं आज के हमारे तेरहवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा तेरहवां प्रश्न है कि ग्रेफाइट झारखंड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। ऑप्शन है रामगढ़ में पाया जाता है, कोडरमा में पाया जाता है, पलामू में या हजारीबाग में। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, पलामू जिले में सबसे ज़्यादा ग्रेफाइट झारखंड में पाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे चौदहवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा चौदहवां प्रश्न है कि झारखंड के सूती वस्त्र उद्योग में प्रसिद्ध नगर है, यानी कि झारखंड के सूती वस्त्र उद्योग में प्रसिद्ध नगर हमारा जो है ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों होगा। दोस्तों गिरिडीह और जमशेदपुर दोनों जिले जो हैं फेमस है सूती वस्त्र उद्योग के लिए झारखंड में। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे पंद्रहवें प्रश्न की ओर। दोस्तों आज का हमारा पंद्रहवां प्रश्न है कि यूरेनियम के उत्पादन में झारखंड का भारत में कौन सा स्थान है? आपके ऑप्शन है छठा, प्रथम, चौथा या दूसरा। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी प्रथम। यूरेनियम के उत्पादन में झारखंड का जो भारत में स्थान है वह पहला है, तो इसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे सोलहवें प्रश्न की ओर।
आज का हमारा सोलहवां प्रश्न है दोस्तों कि डेयरी पशु विकास कार्यक्रम झारखंड में किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी 2005 में, इसको आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज का हमारा सत्रहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा सत्रहवां प्रश्न है दोस्तों, झारखंड में ग्रामीण युवाओं को कृषि क्षेत्र में आकर्षित करने के लिए आर्य योजना की शुरुआत की गई थी, आर्य योजना की शुरुआत की गई थी। तो दोस्तों आर्य का पूर्ण रूप यानी कि फुल फॉर्म क्या है? तो दोस्तों इसके ऑप्शन से आपके पास चार ऑप्शन है। दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा option number B, attracting rural youth in agriculture. तो आपको इसको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं आज के अठारहवें प्रश्न की ओर। आज का हमारा अठारहवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड में कुल कितने वन्य अभ्यारण्य हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी ग्यारह। झारखंड में कुल ग्यारह वन्य जीव अभ्यारण्य है। अब दोस्तों आपके जिले में अगर कोई इनमें से अभ्यारण्य है, वन्य जीव अभ्यारण्य है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट उन्नीसवां प्रश्न है दोस्तों कि बेतला राष्ट्रीय उद्यान में किस वर्ष बाघ परियोजना की शुरुआत की गई थी? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है 1936 में, 1932 में, उन्नीस सौ तिहत्तर में या उन्नीस सौ अंठावन में। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है बेतला राष्ट्रीय उद्यान में बाघ परियोजना की शुरुआत की गई थी। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा आज का बीसवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य में निम्न में से किस पवन द्वारा वर्षा होती है? इसको याद रखना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इसका ऑप्शन है, सही ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, झारखंड में जो है वर्षा जो होता है दक्षिण पश्चिम मानसून पवन के द्वारा होता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा इक्कीसवां प्रश्न है दोस्तों, सन 2015 के गणतंत्र दिवस समारोह में जिस झांकी को द्वितीय पुरस्कार प्राप्त हुआ था वह था देवघर मंदिर, सूर्य मंदिर रांची, मलूटी मंदिर या इटखोरी मंदिर झांकी। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी मलूटी मंदिर, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा बाईसवां प्रश्न है दोस्तों कि विधानसभा चुनाव 2019 में किस उम्मीदवार को सबसे बड़ी जीत हासिल हुई है? तो दोस्तों इसके ऑप्शन है नीरा यादव, आलमगीर आलम, अंबा प्रसाद या रामेश्वर उरांव। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है option number B Alamgir Alam. Next हमारा तेईसवां प्रश्न है दोस्तों कि शिक्षा क्षेत्र में कुल बजट 2021-22 में कितना प्रतिशत खर्च करने का जो है अनुमान लगाया गया है? ऑप्शन है सोलह, उन्नीस, चौदह दशमलव पाँच दो या बाईस प्रतिशत। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी चौदह दशमलव पाँच दो प्रतिशत जो है बजट में इसका अनुमान लगाया गया है। तो आपको इसको भी ध्यान में रख के चलना है। नेक्स्ट हमारा आज का चौबीसवां प्रश्न है दोस्तों कि झारखंड राज्य के किस जिले में दुनिया का सबसे बड़ा बौद्ध परिसर का जो है निर्माण किया जाएगा या प्रस्तावित हुआ है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी चतरा जिले में। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चतरा जिले के इटखोरी प्रखंड में माँ भद्रकाली मंदिर जो है, जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भद्रकाली मंदिर कहाँ स्थित है, कभी प्रखंड पूछा जाता है तो इटखोरी आंसर होगा, कभी डिस्ट्रिक्ट पूछा जाता है तो चतरा होगा ऑप्शन दोस्तों। तो दोस्तों मैं बता दूं कि उसी भद्रकाली मंदिर के परिसर में बौद्ध और जैन धर्म के भी कुछ अवशेष पाए जाते हैं, वहाँ पे बौद्ध धर्म और जैन धर्म की मूर्तियाँ भी हैं। तो दोस्तों वहाँ वहीं पे जो है बौद्ध धर्म परिसर का जो है दुनिया का सबसे बड़ा जो प्रस्तावित स्थान है पास किया गया है, वहाँ पे बनाने का जो है निर्णय लिया गया है। तो इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा।
अब दोस्तों वीडियो के अंत में हम देख लेते हैं आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि लम्हों की खता पुस्तक के लेखक कौन है। दोस्तों दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर आपको हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बतानी है। इसके ऑप्शन है रघुबर दास, रामेश्वर उरांव, आलमगीर आलम या सरयू राय। दोस्तों आपको इन चारों ऑप्शंस में एक ऑप्शन सही ऑप्शन सही विकल्प सेलेक्ट करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करना और बताना है कि लम्हों की खता पुस्तक के लेखक कौन है। साथ ही साथ दोस्तों वंस अगेन आप सभी मित्रों को इंटरनेशनल यूथ डे पे बहुत बहुत बधाई हो Study4Goals के तरफ से। नेक्स्ट आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अगर हम प्रमोशन की, तो दोस्तों S4G Study4Goals के द्वारा S4G paid WhatsApp group for JPSC and JSSC initiated है। तो दोस्तों अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो आपको इस नंबर पे nine eight zero triple one double four five zero Subhash Verma को नाइन्टी नाइन रुपीज़ पेड करनी होगी और उसका स्क्रीनशॉट जो है ट्रांजैक्शन आईडी का इसी नंबर पे व्हाट्सएप करनी होगी। साथ में आपको अपना नाम और आप किस जिले से किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं यह भी हमें मैसेज करना होगा। तत्पश्चात जो है कि आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, पेड व्हाट्सएप ग्रुप में, जहां पे आपको JPSC प्री और JSSC के आगामी एग्जामिनेशन से संबंधित मटेरियल्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अंततः दोस्तों अगर आप सभी को यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि आपको चैनल पे आने वाले सभी वीडियो निरंतर प्राप्त होती रहे। अंततः जय हिंद, जय झारखंड, जय भारत।